नमस्कार दोस्तों, मैं हूं जय और आप देख रहे हैं jays the news. Maharashtra के पूर्व गृह मंत्री anil deshmukh के मनी लॉन्ड्रिंग केस में छानबीन कर रही एजेंसी ईडी को लेकर ईडी के खिलाफ में anil deshmukh ने एक बार फिर से एक बहुत ही बड़ा कदम उठाया है। जैसा कि आप सबको पता है कि इससे पहले भी anil deshmukh के द्वारा एक याचिका दाखिल की गई थी, जहां पर उनके द्वारा सुप्रीम कोर्ट से अंतरिम प्रोटेक्शन की डिमांड की गई थी कि जो ईडी की टीम है उनको गिरफ्तार ना कर सके, जिसके बाद जो अ, सुप्रीम कोर्ट की तर-, तरफ से सीधा सीधा फैसला सुनाया गया था कि वो जो है कोई भी प्रोटेक्शन सुप्रीम कोर्ट के द्वारा anil deshmukh को नहीं दिया जाएगा। लेकिन उसके बावजूद भी anil deshmukh शांत नहीं बैठ रहे हैं और अब जो है उन्होंने मुंबई हाई कोर्ट का रुख किया है। मुंबई हाई कोर्ट में उन्होंने एक याचिका दाखिल की है और इस याचिका में उनके द्वारा सीधा सीधा बोला गया है कि जो भी ईडी के द्वारा उनके ऊपर समन भेजा जा रहा है, जो भी उनको बार बार समन किया जा रहा है, उस पर रोक लगा दी जाए। मतलब कि पूरी तरह से जो भी समन किया जा रहा है anil deshmukh को ईडी के द्वारा एक ही कार्रवाई की जा रही, सिर्फ समन भेजा जा रहा है। अब उस पर भी रोक लगाने की डिमांड की गई है, वो भी anil deshmukh के द्वारा, वो भी ये याचिका जो है मुंबई हाई कोर्ट में दाखिल की गई है। तो बता दूं कि anil deshmukh के द्वारा जो कि याचिका दाखिल की गई थी, जो कि जिस खंडपीठ के जज के सामने ये दाखिल की गई थी, उन्होंने सीधे-सीधे इस केस पे सुनवाई करने से ही मना कर दिया। उन्होंने बोला कि मैं जो है इस पे केस, इस केस पे सुनवाई नहीं कर सकता। बाय the way उन्होंने कोई रीजन नहीं दिया कि आखिरकार क्यों वो सुनवाई नहीं करना चाहते इस केस पे, लेकिन उन्होंने अपने आप को इस केस से पूरी तरह से बचा लिया है। अब देखते हैं, देखते हैं कि anil deshmukh की इस याचिका पे कौन से जज हैं जो कि सुनवाई करते हैं और किस तरह से उनके ऊपर सुनवाई करते हुए वो anil deshmukh के द्वारा जो रिक्वेस्ट की गई है उसको मान्यता देते हैं, मतलब उसको मंजूरी देते हैं, या ये भी खारिज कर देंगे। सबसे बड़ी बात कि इन मंत्रियों की कभी भी जो कानूनी प्रक्रिया है वो ख़त्म होती ही नहीं। पिछले चार से पाँच महीने से लगातार ये केस चल रहा है, लेकिन आज तक इनके ऊपर कोई भी कार्रवाई नहीं हो पाई, क्योंकि हर बार को कभी मुंबई हाई कोर्ट सामने आ जाता है तो कभी सुप्रीम कोर्ट सामने आ जाता है, जिसकी वजह से ये आज तक बचे हुए हैं। बाय the way आपका क्या ओपिनियन है, आप अपना ओपिनियन कमेंट बॉक्स में बताएं और वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें।